हेलो स्टूडेंट्स, आज का हम लोग का टॉपिक है Aperture Effect, ठीक है। सो, इससे पहली वाली क्लास में हमने Flat top sampling के बारे में पढ़ा था और उसी का कंटिन्यूएशन है Aperture Effect। तो क्या होता है Aperture Effect और क्यों आता है और कैसे रिमूव करते हैं इसको, ये देखते हैं। सो जस्ट रिवाइज करते हैं कि Flat top sampling में क्या करते थे हम लोग, ठीक है। तो कोई सिग्नल होता है एक्स ऑफ टी, ये एक्स ऑफ टी कोई सिग्नल होता है, इसको एक पल्स ट्रेन के थ्रू मैं Flat top sample करता हूँ, मैं इसका सैम्पलिंग करता हूँ, ठीक है। तो जो आउटपुट आता है सैम्पलिंग का वो इस टाइप का आता है, S of T. This is the Flat top sampled signal, ठीक है। इस अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे हो क्या रहा है एक्चुअली, ये पर्टिकुलर इनपुट को देखो, यहाँ पे जिस टाइम में मैंने इसको सैम्पलिंग करना स्टार्ट किया तो ये पल्स जहाँ से स्टार्ट हो रहा है, this is ji of T, जो सैम्पल, जो सैम्पलिंग फंक्शन है मेरा, इस पल्स ट्रेन के माध्यम से मैं इस इनपुट सिग्नल को सैम्पल कर रहा हूँ, तो मेरे को आउटपुट मिल रहा है ये एस ऑफ टी। तो जिस पर्टिकुलर टाइम इंस्टेंट पे, इस टाइम इंस्टेंट पे इस ये पल्स स्टार्ट होता है और यहीं पर से ये सिग्नल को सैम्पल करना स्टार्ट करता है। तो इस पर्टिकुलर टाइम इंस्टेंट पे जो सिग्नल का एम्पलीट्यूड रहता है, let's say this is 3, ये मेरे आउटपुट में प्रोड्यूस होता है 3, ठीक है। और ड्यूरिंग दिस टाइम, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पल्स ऑन रहता है, हाई रहता है, उतने टाइम तक, जितने टाइम तक ये पल्स हाई रहता है उतने टाइम तक ये सिग्नल का सैम्पलिंग परफॉर्म होता है, उतने टाइम तक मेरे को आउटपुट में 3 वोल्ट मिलता है। और ये 3 वोल्ट कहाँ से आया? जो पल्स जब स्टार्ट हुआ था उस टाइम इनपुट सिग्नल का जो वैल्यू था वही ये वैल्यू रहेगा 3। During this time input signal 3 से लेकर 3.5 तक वेरी हुआ है, बट आउटपुट में केवल 3 वोल्ट प्रोड्यूस हुआ है। ये जो पल्स है आउटपुट में आया है वो इस सिग्नल को रिप्रेजेंट करता है, एनालॉग सिग्नल को, उसका डिस्क्रीट वर्जन है ये सिग्नल, ये वाला पल्स, ठीक है। तो ये एस ऑफ टी क्या है? एक्स ऑफ टी का सैम्पल्ड वर्जन है या डिस्क्रीट वर्जन है। उसने क्या किया, इनपुट 3 से लेकर 3.5 तक वेरी हुआ, बट जो आउटपुट है वो कितना हुआ, 3। मतलब इसने पूरे एम्पलीट्यूड को प्रोड्यूस नहीं किया इनपुट सिग्नल का, कुछ ही एक ही वैल्यू को प्रोड्यूस किया और उसी को मेंटेन रखा कांस्टेंट। उसी टाइप से बाकी पल्स भी देखो, ये वाला पल्स, जब ये वाला पल्स इस इनपुट को सैंपल करेगा एक्स ऑफ टी को इस पॉइंट पे, लेट्स से ये वैल्यू 4 वोल्ट है, तो जिस पर्टिकुलर टाइम पे पल्स स्टार्ट होगा उस पर्टिकुलर टाइम पे जो इनपुट का वैल्यू होगा दैट इज 4 वोल्ट, वो मेरा आउटपुट में प्रोड्यूस हो जाएगा। और बाकी यहाँ से लेकर इस टाइम तक ये इनपुट वैल्यू सैंपल हुआ है इस टाइम ड्यूरेशन में, इतने वैल्यू में इनपुट वैल्यू यहाँ से 4 से 5 किया, 5 से वापस डाउन हुआ है, देखो इसका इनपुट का जो एम्पलीट्यूड है वो चेंज हो रहा है, बट आउटपुट में जो प्रोड्यूस हो रहा है पल्स वो केवल चार वोल्ट ही प्रोड्यूस हो रहा है, जो स्टार्टिंग वैल्यू था इनपुट का। तो ये जो इनपुट वैल्यू चेंज हुआ, इनपुट का जो एम्पलीट्यूड चेंज हुआ, उसको हम लोग कंसीडर नहीं कर रहे हैं। केवल स्टार्टिंग पॉइंट पे जो वैल्यू थी इनपुट की चार वोल्ट, उसी को हम लोग कंसीडर करके चल रहे हैं। तो इस टाइप से हम लोग एक किसी एनालॉग सिग्नल का flat top sample signal version achieve करते हैं। तो इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन हमने देखा था कि कैसे हम लोग इसको अचीव करते हैं। तो Flat top सिग्नल को अचीव करने के लिए हम लोग का क्या मेथड है, तो to achieve flat top sample sample signal हम लोग क्या करते हैं, हमारा जो इनपुट सिग्नल होता है that is X of T, इसको पहले मल्टीप्लाई करते हैं एक इम्पल्स ट्रेन के साथ, ठीक है। इसको मैं नाम दे रहा हूँ जी ऑफ टी और इसकी वैल्यू रहती है summation del T minus N T S. तो एक्स ऑफ टी को सबसे पहले मैं मल्टीप्लाई करता हूँ जी ऑफ टी के साथ, तो मेरे को मिलता है एस ऑफ टी, जो कि होता है ideally sampled signal, ideal sampled signal. और ये क्या होता है, इन दोनों का multiplication X T into G T, तो एस ऑफ टी मिलता है। This is step number one. Flat top sample का दो स्टेप है, ठीक है। ये अकॉर्डिंग टू इनपुट मिलेगा, कुछ भी ये लेट्स से ये ये इनपुट के अकॉर्डिंग ये इम्पल्स का एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा। जहाँ जहाँ एम्पलीट्यूड में हाई है वहाँ वहाँ पे हाई, जहाँ पे एम्पलीट्यूड लो है वहाँ पे लो। तो ये मेरे को एस ऑफ टी मिलता है, that is ideally sample signal. और ये एस ऑफ टी कहाँ से मिला, ये एक्स टी और जी टू को मल्टीप्लाई करने से, इसको और इसको मल्टीप्लाई करने से एस ऑफ टी मिला। नाउ इस एस ऑफ टी से मेरे को flat top sample signal achieve करना है, इस एस ऑफ टी से flat top sample signal achieve करना है, तो मैं क्या करता हूँ, इस एस ऑफ टी को एक टाइप के नेटवर्क से पास करता हूँ और मेरे को आउटपुट में मिलता है पी ऑफ टी, जो कि Flat top sampled signal है, ठीक है। अब ये नेटवर्क क्या है, ये नेटवर्क का ट्रांसफर फंक्शन होता है एच ऑफ टी, और ये एच ऑफ टी को हम लोग ऐसे लिखते हैं, ये होता है एच ऑफ टी। सो मैं क्या करता हूँ, इस एस ऑफ टी को जो सैंपल्ड आइडियली सैंपल्ड सिग्नल आया है उसको मैं एक नेटवर्क से पास करता हूँ, और जो उस नेटवर्क का आउटपुट होता है वो होता है Flat top sampled signal, ठीक है। सो पी ऑफ टी को मैं लिख सकता हूँ S of T convolution with H of T, right, ठीक। तो एस ऑफ टी को लिख सकते हैं हम लोग X T into G T, और पी ऑफ टी को लिख सकते हैं S T convolution with H of T. This is flat top sampled signal. अब यहाँ पे देखिए, P of t is equal to S T की वैल्यू यहाँ से रख सकते हैं, ये एस टी मेरा क्या है, S T is equal to है X T into G T. देखो यहाँ से S T is equal to क्या है, S T into G T. Let's say this is equation number one. G T क्या है, summation del T minus N T S, ठीक है, n is equal to minus infinity to plus infinity. Then S T क्या हो जाएगा, अगर जी टी की वैल्यू यहाँ रखेंगे तो ये हो जाएगा X T summation del T minus N T S, n is equal to minus infinity plus infinity. X T को अंदर ले जाएंगे समेशन के, सो इम्पल्स का जो मल्टीप्लिकेशन प्रॉपर्टी होता है वो लगाएंगे, multiplication property of impulse signal. क्या होता है मल्टीप्लिकेशन प्रॉपर्टी कि F T into del T minus T naught है तो ये हो जाता है F T naught del T minus T naught, ये होता है, ठीक है। ये प्रॉपर्टी को यूज़ करेंगे यहाँ पे, तो एस ऑफ टी हो जाएगा summation X, X of N T S, यहाँ पे टी नॉट की जगह पे क्या है, ये है del T minus T N T S, ठीक। Now this is equation number two, let's say. अब पी ऑफ टी क्या है, Flat top sample signal, P of t is S T convolution with H T. Now put the value of S T here, summation x n T S del T minus N T S convolution with H T. तो इसका और इसका कन्वॉल्यूशन करो, so convolution property of delta function क्या बोलता है, convolution property of delta function ये बोलता है del T minus T naught convolution of F T, this will give F of T naught. This thing delta signal के ब्रैकेट में जो रहेगा ना, हाँ सॉरी ये थोड़ा सा चेंज हो गया, ये आएगा ऐसा F of T minus T naught. Delta signal के जो ब्रैकेट में रहेगा ना वो इसके ब्रैकेट में आ जाता है एफ टी के। तो by using this property delta signal के ब्रैकेट में क्या है ये, वो आ जाएगा इसके ब्रैकेट में, इन दोनों का कन्वोल्यूशन करेंगे तो पी ऑफ टी आ जाएगा summation x N T S H T minus N T S. So this was the flat top sample signal का मैथमेटिकल एनालिसिस था। ठीक है, यहाँ तक हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बस ये जस्ट रिवीजन था। अब हम लोग को देखना है aperture effect. So aperture effect के लिए हम लोग देखते हैं कि ये प्रोसेस को हम लोग फिर से फॉलो करेंगे Aperture Effect के लिए। तो देखिए, लेट जो एनालॉग सिग्नल था एक्स टी, इसको मेरे को Flat top sampling करना है। ठीक है, इसको नए पेज में ही बनाते हैं। एक्स टी को मेरे को क्या करना है, Flat top sample करना है। लेट्स से एक्स टी ये है, कोई सिग्नल है, और इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म ये सिग्नल है। रियल टाइम में ऐसा नहीं होता है, सिर्फ समझाने के लिए मैंने ये फोरियर ट्रांसफॉर्म लिया इसका। फोरियर ट्रांसफॉर्म क्या होता है किसी सिग्नल का? फ्रीक्वेंसी डोमेन रिप्रेजेंटेशन होता है। उस सिग्नल के अंदर कौन-कौन सी फ्रीक्वेंसी मौजूद है और उस फ्रीक्वेंसी का एम्पलीट्यूड क्या-क्या है। ठीक है, तो ये होता है फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ या frequency domain representation of X of T. तो let's say this is X of F. अब मैं इस सिग्नल का क्या कर रहा हूँ, इस वाले सिग्नल का Flat top sampling कर रहा हूँ। तो Flat top sampling करने के लिए सबसे पहले मैंने क्या किया, इसको इम्पल्स ट्रेन से मल्टीप्लाई किया था एक्स टी को, this is G of T. Multiply करने के बाद मेरे को क्या रिजल्ट मिला था, S of T. S of T was X T into G T. ठीक है ना, तो ये रिजल्ट कुछ ऐसा मिला था, कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम। नाउ इस एस ऑफ टी का फोरियर ट्रांसफॉर्म क्या होगा, S of T is equal to X T into G T. तो एस ऑफ एफ, इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म क्या होगा, S of F is equal to X of F into G of F, और ये कन्वोल्यूशन हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन का। एक्स टी का हो जाएगा X of F, G T का हो जाएगा जी ऑफ एफ, मल्टीप्लिकेशन का हो जाएगा कन्वोल्यूशन। Now what is the G T? G T क्या है, summation del T minus N T S. तो जी ऑफ एफ क्या होगा, इसका Fourier transform one by T S summation del F minus N F S, ये इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म हो जाएगा जी टी का। नाउ जी टी का Fourier transform G of F की वैल्यू यहाँ पे रखो, सो ये क्या जाएगा, G of F sorry S of F is equal to X of F convolution one by T S summation del F minus N F S.
ठीक है, जी ऑफ एफ की वैल्यू यहाँ पे रख देंगे इस पॉइंट पे, तो यहाँ पे आ जाएगा एस ऑफ एफ की वैल्यू इतनी। Now x of F को अंदर ले जाओ, तो S of F is equal to one by T S summation X of F convolution del F minus N F S. Clear? तो S of F is equal to हो जाएगा one by T S by using convolution property of delta signal. Delta signal के अंदर जो भी ब्रैकेट में है वो एक्स के ब्रैकेट में आ जाएगा, X F minus N F S. तो this is the second stage, S of T. S of T क्या चीज़ था? जो हमारा एक्स टी था और जो हमारा इम्पल्स ट्रेन था उसको आइडियली सैंपल किया, मतलब उसको मल्टीप्लाई किया एक्स टी और जी टी को। तो एस ऑफ टी क्या था? एक्स टी और जी टी का मल्टीप्लिकेशन था। ठीक है, आइडियली सैंपल्ड सिग्नल था S of T, ideally sampled signal था हमारा क्या? एस ऑफ टी। तो एस ऑफ टी is, उसका फोरियर ट्रांसफॉर्म कितना है एस ऑफ टी का? ये एस ऑफ टी था, इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म आया इतना। तो देखिए this was my X of F, ये था ना एक्स ऑफ एफ, यहाँ पे हमने लिया एक्स ऑफ एफ को इतना। तो एस ऑफ एफ कैसे ड्रॉ करेंगे? आप देख सकते हो S of F is the shifted form of the X F. तो X of F, S of F को ऐसे ड्रॉ करेंगे। एन इक्वल टू जीरो रखो तो ये सिग्नल मिलेगा, N is equal to one रखो इसमें, इस इक्वेशन में, तो X F minus F S मिलेगा। X F minus F S को कैसे ड्रॉ कर सकते हैं? ऐसे, ठीक है, this signal is X F minus F S, ये हो जाएगा F S plus F M, F S minus F M. उसी टाइप से आगे एन की वैल्यू इसमें टू रखो तो X F plus two F S मिलेगा, ये सिग्नल आ जाएगा यहाँ पे। उसी टाइप से इधर माइनस एफ एस में, क्लियर। इन सब का मैग्नीट्यूड हो जाएगा वन बाई टी एस। ये हो जाएगा मेरा S of F, ideally sampled signal का फोरियर ट्रांसफॉर्म। अब अगला स्टेप क्या था, मेरे को क्या अचीव करना है इस एक्स टी का Flat top sample signal. इस एक्स टी का Flat top sample signal के लिए मैंने क्या किया था, इसको सबसे पहले मल्टीप्लाई किया था किससे, जी ऑफ टी से। तो जी ऑफ टी से मल्टीप्लाई करने के बाद मेरे को क्या मिला था, S of T, that is ideally sampled signal. अब उसके बाद इस एस ऑफ टी को मैं क्या कर रहा था, एक पर्टिकुलर सिग्नल से पास कर रहा था ये सिस्टम से, तो मेरे को मिल रहा था Flat top sample signal. तो Flat top signal का, सैंपल सिग्नल का आउटपुट क्या था, वैल्यू क्या था, P of T is equal to S of T convolution with H of T, ठीक है। So flat top sample signal, flat top sample signal P of t is equal to what? S T convolution with H T. ये अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था कि पी ऑफ टी कैसे निकलता है। पी ऑफ टी क्या होता है? S T convolution with H T. Now take the Fourier transform of P of T, तो ये हो जाएगा P of F S of F convolution का हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन और एच टी का हो जाएगा एच ऑफ एफ। ठीक है। Now put the value of S of F. S of F कितना निकला? ये निकला, देखो ये वैल्यू, ये वैल्यू वहाँ पुट करो तो one by T S summation X F minus N F S into H of F, n is equal to minus infinity to plus infinity. Now what is the h of f? H of f क्या है होगा? तो h of f को फाइंड करने के लिए मेरे को पता होना चाहिए h of t क्या होगा। तो देखो h of t हमने क्या लिया था, this is h of t, तो h of t ये है, ठीक है ना, एक रेक्टेंगुलर पल्स। तो what is the h of t? H of t ये था h of t, यही कर रहे थे ना हम। हम क्या कर रहे थे कि हम लोग सबसे पहले x of t को मल्टीप्लाई कर रहे थे इम्पल्स ट्रेन के साथ, तो मेरे को क्या मिल रहा था, आइडियली सैम्पल सिग्नल। इस ideally sample signal S of t को मैं पास कर रहा था एक नेटवर्क से जिसका ट्रांसफर फंक्शन था एच ऑफ टी, तो मेरे को मिल रहा था flat top sample signal P of t. तो पी ऑफ टी को मैं लिखता था S of t convolution with impulse response of that filter या this network. उसका इम्पल्स रिस्पॉन्स क्या था, एच ऑफ टी, और एच ऑफ टी क्या था, ये रेक्टेंगुलर पल्स। तो एच ऑफ टी क्या चीज़ है, this is. इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म क्या होगा, इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म हो जाएगा tau sinc F tau e to the power minus j pi F tau, ये इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म होता है। क्लियर है? ठीक है, तो ये इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म हो जाएगा एच ऑफ टी का। Now this is H of F actually. So ये वैल्यू यहाँ रख दो, तो पी ऑफ एफ क्या होगा, P of F is will be tau by T S summation X F minus N F S sinc F tau e to the power minus j pi F tau. ठीक है, now take the Draw the spectrum of this signal. तो स्पेक्ट्रम ड्रॉ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मैग्नीट्यूड लेते हैं एक्चुअली जनरली हम लोग। तो tau by T S X F minus N F S sinc tau sinc F tau, और इसका मैग्नीट्यूड लूँगा तो ये हो जाएगा वन। क्लियर? तो इसको मैं नहीं लिख रहा हूँ यहाँ पे। तो एक्चुअल में पी ऑफ एफ का स्पेक्ट्रम ड्रॉ करना है तो ये सिग्नल आएगा tau by T S X F minus N F S sinc F of tau, ठीक है, sinc F of tau. So देखिए ये क्या है, it is the X F minus N F S multiply with sinc function. तो सबसे पहले X F minus N F S को मैं ड्रॉ करता हूँ, तो ये आ जाएगा ऐसे, ठीक है। अब इसको देखो, this is F M, this is minus F M, this is F S, this is two F S, इसकी वैल्यू लेट से टी एस थी। इसको मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ इस सिग्नल के साथ। ये सिग्नल क्या है, H of F tau sinc F of tau, ठीक है। This signal is tau sinc F of tau. इस सिग्नल के साथ जब इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो देखो ये सिग्नल का मैग्नीट्यूड लेट से वन बाई टी एस को भी वन ले लेते हैं समझने के लिए, वन बाई टॉ को भी वन ले लेते हैं, ठीक है। तो देखो ये सिग्नल को देखो, इस पर्टिकुलर टाइम पे इसका मैग्नीट्यूड है वन, इसका मैग्नीट्यूड पूरी जगह पे वन है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। यहाँ पे इसका मैग्नीट्यूड वन है, यहाँ पे थोड़ा सा इसका कम हुआ zero point nine, zero point eight. तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं इसका मैग्नीट्यूड कम होते जा रहा है। Time t equal to zero पे मल्टीप्लाई करो तो time t equal to zero पे ये जो सिग्नल है इसकी वैल्यू कितनी है वन, इसकी वैल्यू कितनी है वन। तो time t equal to zero पे क्या रिजल्ट मिलेगा मेरे को, time t equal to zero पे तो वन मिलेगा क्योंकि ये वन है, ये वन है। Time t equal to zero से थोड़ा आगे इस पॉइंट पे देखो इसकी वैल्यू लेट से जीरो पॉइंट नाइन है, इसकी वैल्यू वन है इस पॉइंट पे, तो मेरे को क्या मिलेगा वैल्यू जीरो पॉइंट नाइन। उसी टाइप से थोड़ा आगे और जाएंगे तो जीरो पॉइंट एट हो गया इसका वैल्यू, देखो कम होते जा रहा है ना, सिंक फंक्शन है, कम होते जा रहा है, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट एट। यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा जीरो पॉइंट एट वन से, तो रिजल्ट क्या मिलेगा जीरो पॉइंट एट। मतलब जो रिजल्टेंट मिलेगा ना सिग्नल वो ऐसा मिलेगा आपको।
तो आप ये फ़र्क देख सकते हो, ये ये सिग्नल था रेक्टेंगुलर, ये सिग्नल मिल रहा है थोड़ा curvy, that is P of F. ठीक, तो पी ऑफ एफ मेरे को कुछ इस टाइप से मिलेगा। तो मैं पी ऑफ एफ को ड्रॉ करता हूँ यहाँ पे। पी ऑफ एफ एक्चुअली क्या है? Flat top sample signal का स्पेक्ट्रम है, Flat top sample signal का स्पेक्ट्रम है। आगे के जो स्पेक्ट्रम उसका मैग्नीट्यूड भी कम होते जा रहा है, दिख रहा है? यहाँ का सबका मैग्नीट्यूड एक समान था, अब यहाँ से जो इसका मैग्नीट्यूड देखो कम हो गया इसके कंपेयर में काफ़ी, और ये इसका खुद का मैग्नीट्यूड कम हो रहा है। इस पी ऑफ एफ से मेरे को एक्चुअल सिग्नल रिकवर करना है, तो मैं क्या करता हूँ, इसको पास करता हूँ एक लो पास फिल्टर से। तो लो पास फिल्टर का ट्रांसफर फंक्शन लेट से ये है, एफ एम से माइनस एफ एम के बीच में वन, तो ये माइनस एफ एम से प्लस एफ एम के बीच में जो सिग्नल है उसको पास करेगा और बाकी सिग्नल को ब्लॉक करेगा। तो output of the low pass filter ये आएगा ऐसे ही, let's say Y F F, this is output of the low pass filter. इस वाई एफ एफ का इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म लूँगा तो मेरे को मिलेगा वाई एफ टी। अब होना क्या था, जब सैंपल सिग्नल से मेरे को ओरिजिनल सिग्नल वापस रिकवर करना होता है तो मैं क्या करता हूँ, उसको लो पास फिल्टर से पास करता हूँ। लो पास फिल्टर से पास करने के बाद जो लो पास फिल्टर का आउटपुट होता है वही मेरा ओरिजिनल सिग्नल होता है। ठीक है, लो पास फिल्टर का जो आउटपुट रहेगा वो मेरा ओरिजिनल सिग्नल रहेगा। तो देखिए ये मेरा लो पास फिल्टर का आउटपुट है और मेरा ओरिजिनल सिग्नल क्या था, ऐसा था। इसका फोरियर इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म लिखते तो हम लोग मिलता है एक्स टी। ये दोनों सेम नज़र आ रहा है क्या? नहीं नज़र आ रहा है। इसका जो टॉप पोर्शन है वो पूरा फ्लैट है, मैग्नीट्यूड इसका कांस्टेंट है, जबकि इसमें कुछ मैग्नीट्यूड कम हो गया है। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं फ्रीक्वेंसी में, जैसे जैसे हाई फ्रीक्वेंसी की तरफ बढ़ रहे हैं लो फ्रीक्वेंसी से, ठीक है, लेट से ये एफ एम है, this is F M, और एफ एम की वैल्यू लेट से फाइव किलो हर्ट्स है। तो मैं जैसे जैसे जीरो से फाइव किलो हर्ट्स की तरफ बढ़ रहा हूँ तो मेरा जो ओरिजिनल सिग्नल था एक्स ऑफ एफ उसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट था, जबकि जैसे जैसे मैं अपने इस Flat top sample signal में आगे की तरफ बढ़ रहा हूँ, ठीक है, जीरो से फाइव किलो हर्ट्स की तरफ, तो मेरा जो मैग्नीट्यूड है वो क्या होते जा रहा है, कम होते जा रहा है। मतलब हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल का मैग्नीट्यूड कम होते जा रहा है। जो हाई फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट थे मेरे एक्चुअल सिग्नल में वो लॉस्ट हो रहे हैं उसका इन्फॉर्मेशन। सो ये सेम रिजल्ट नहीं देता है। तो ये जो इफेक्ट आता है जिसमें हम लोग का टेपर्ड हो रहा है सिग्नल लास्ट में, जो मैग्नीट्यूड कम हो रहा है, खो रहा है हमारा मैग्नीट्यूड, उस चीज़ को बोलते हैं हम लोग Aperture Effect. ठीक है, this phenomena is called Aperture Effect. इसको फ्रीक्वेंसी टाइम डोमेन में देखोगे तो क्यों आता है, देखो मैंने आपको बताया था कि हम लोग जब सैम्पलिंग करते हैं तो जस्ट टाइम हम सैम्पलिंग कर रहे थे सिग्नल का यहाँ पे, सो देखो इस टाइम पे इस पोर्शन से लेके इस पोर्शन तक जो सिग्नल है थ्री से टू वोल्ट तक कम हुआ है, मतलब सिग्नल का एम्पलीट्यूड थ्री से टू वोल्ट तक गया है। लेकिन जब इसका सैम्पलिंग होता है तो जो पल्स जनरेट होता है इसका सैम्पलिंग करने के बाद, वो खाली थ्री वोल्ट को जनरेट करता है और पूरा थ्री वोल्ट को कांस्टेंट रखता है। ड्यूरिंग this time ये सिग्नल जो है थ्री से टू वोल्ट तक कम हुआ है, बट जब मैं सैम्पलिंग किया ड्यूरिंग this time तो जो आउटपुट प्रोड्यूस हुआ वो केवल थ्री वोल्ट दिया। एक्चुअल में आउटपुट कैसे देना था ऐसा, लेकिन आउटपुट क्या आया ऐसा। तो जो ये पोर्शन है, जो ये इन्फॉर्मेशन जो लॉस्ट हुआ यहाँ से, ठीक है, क्योंकि अब मैग्नीट्यूड एक्चुअल में मैग्नीट्यूड क्या था सिग्नल का टू वोल्ट, बट sampling करने के बाद उसने मैग्नीट्यूड को क्या बना दिया थ्री वोल्ट। इसी टाइप से यहाँ पे देखो, यहाँ पे थ्री से थ्री पॉइंट फाइव तक सिग्नल वेरी किया है, तो आउटपुट क्या आना था, मतलब सैंपल क्या आना था ऐसा, बट सैंपल आया कैसे है ऐसे, जो ग्रीन वाला आया वो सैंपल पल्स है ये। तो ये जो मैग्नीट्यूड है ऊपर का वो तो कट गया, थ्री से लेके थ्री पॉइंट फाइव तक जो मैग्नीट्यूड आया एक्चुअल सिग्नल में जो मैग्नीट्यूड था वो मैग्नीट्यूड सैंपल में प्रोड्यूस नहीं हुआ। अब यही सैंपल को मैं किसमें भेज रहा हूँ, ट्रांसमिट करके भेज रहा हूँ, मतलब ये सिग्नल का डिस्क्रीट फॉर्म रिप्रेजेंट कर रहा है। अब इसी सिग्नल के बेसिस पे ये जो मैग्नीट्यूड मेरे को मिलेगा थ्री थ्री, ठीक है, फोर, ये जो कुछ डिस्क्रीट वैल्यूज़ मिलेंगे उनके बेसिस पे मैं ओरिजिनल सिग्नल को रिकवर करूँगा। तो मैं जो खोया हुआ वैल्यूज़ है अपना थ्री से थ्री पॉइंट फाइव को, उसको तो रिकवर नहीं कर पाऊँगा। तो ये जो प्रॉब्लम आ रही है, जो इन्फॉर्मेशन लॉस्ट हो रहा है मैग्नीट्यूड का Flat top sampling के अंदर, इस इफेक्ट को बोलते हैं Aperture Effect. ठीक है, इसको टाइम डोमेन में ऐसा देख सकते हो और फ्रिक्वेंसी डोमेन में आप इसको देख सकते हो इसके स्पेक्ट्रम के फॉर्म में ऐसा कि जो हाई फ्रिक्वेंसीज एम्पलीट्यूड हैं वो आपके टेपर्ड होते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं। तो इस इफेक्ट को बोलते हैं हम लोग Aperture Effect. ठीक है।
सो, इस इफ़ेक्ट को दूर कैसे करें? Aperture Effect को दूर कैसे करें? तो देखो Aperture Effect आ क्यों रहा है? ये सिग्नल में जो टेम्परिंग हो रही है इस टाइप की, टेपर हो रहा है जो सिग्नल, वो क्यों हो रहा है? क्योंकि ये सिंक फंक्शन उसके लिए जिम्मेदार है। क्योंकि सिंक फंक्शन का कर्व ऐसा है कि इसके कारण ये आ रहा है। यहाँ पे देखो ये सिंक फंक्शन मल्टीप्लाई हुआ है, पी ऑफ एफ का जो इस वैल्यू है उसमें ये सिंक फंक्शन क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, और ये सिंक फंक्शन के मल्टीप्लाई होने के कारण ये सिग्नल ऐसा आ रहा है, ठीक है, इसमें ये हो रहा है, टेपरिंग हो रही है। अगर मैं इस सिग्नल को पी ऑफ एफ को जब इसको मैं सेंड करूँगा, इसको तो सेंड ऐसे ही करना पड़ेगा मेरे को, ठीक है, ये ट्रांसमिट करेंगे यहाँ से सिग्नल को। जब रिसीवर में ये सिग्नल जाएगा, जिस टाइम पे रिसीवर में सिग्नल रिसीव होगा, तो मैं इस सिग्नल को पी ऑफ एफ को, यानी कि अपना Flat top sample signal है पी ऑफ टी या इसको बोलो पी ऑफ एफ, उसका फ्रीक्वेंसी डोमेन सिग्नल, इसको एट the receiver and जब मैं इसको रिसीव करूँगा तो मैं इसको एक स्पेशल टाइप के सिस्टम से अगर पास करता हूँ, ठीक है, जिसको बोलता हूँ मैं इक्वलाइज़र। तो ये इक्वलाइज़र क्या करेगा, ये जो एक्स्ट्रा सिंक फंक्शन इसके साथ मल्टीप्लाई हुआ है उसको अगर ये कट डाउन कर दे तो मैं इस सिग्नल को वापस एक्चुअल फॉर्म में रिकवर कर सकता हूँ। तो हम लोग क्या करते हैं, इस Aperture Effect को दूर करने के लिए हम लोग एक डिवाइस यूज़ करते हैं at the receiver end, receiver के तरफ, ठीक है, जब सिग्नल को रिसीव करना था उस टाइम उस डिवाइस को बोलते हैं हम लोग इक्वलाइज़र। और इस डिवाइस का ट्रांसफ़र फंक्शन होता है एच ई क्यू। इस डिवाइस का ट्रांसफ़र फंक्शन इस टाइप से डिज़ाइन करते हैं एच ई क्यू को कि वो उसकी वैल्यू होती है ऐसी one by tau sinc F tau, ये, ठीक है। तो लेट से रिसीवर में ये सिग्नल आया पी ऑफ टी, उसको सबसे पहले मैं पास करूंगा इक्वलाइजर से, और इक्वलाइजर का आउटपुट आया लेट से वाई ऑफ टी, ठीक है। तो पी ऑफ टी का फोरियर ट्रांसफॉर्म है पी ऑफ एफ, इक्वलाइजर का फोरियर ट्रांसफॉर्म है H E Q of F, Y T का फोरियर ट्रांसफॉर्म है वाई एफ। तो इक्वलाइजर का जो आउटपुट रहेगा, आउटपुट ऑफ इक्वलाइजर ये रहेगा Y of F is equal to P of F into H E Q of F. Now what is the P of F? Tau by T S summation X F minus N F S sinc F tau, ये था, ये देखो, this will be multiplied with H E Q. अब H E Q of F क्या है, this signal, तो one upon tau sinc F tau, तो ये टा, ये टा, ये सिंक और ये सिंक कैंसिल आउट हो गया, तो वाई ऑफ एफ क्या बचेगा, summation X F minus N F S, ये बचा, ठीक है। Now this Y of F is pass through the low pass filter. यहाँ पे देखो इस वाई ऑफ एफ को मैं पास कर रहा हूँ लो पास फिल्टर से, This is P of T, this is Y of T, this is X of T. ये लो पास फिल्टर है जिसका ट्रांसफ़र फंक्शन है एच ऑफ एफ, यानी कि एच ऑफ टी, ठीक है। ये इक्वलाइज़र है जिसका ट्रांसफ़र फंक्शन है H E Q of F. P of T का फोरियर ट्रांसफॉर्म है P of F, Y T का Y of F, X T का एक्स ऑफ एफ। सो मैंने क्या किया, जो मेरा एक्चुअल सिग्नल आया था पी ऑफ टी, उस सिग्नल को पास किया एक इक्वलाइजर से, पी ऑफ टी को पास किया इक्वलाइजर से। पी ऑफ टी की वैल्यू थी tau by T S summation X F minus N F S sinc of F tau, ठीक है। तो वाई ऑफ टी क्या है, यानी कि Y of F, Y of F हो जाएगा P of F into H E Q of F, equaliser का transfer function multiply with input signal का फोरियर ट्रांसफॉर्म, तो P of F into H E Q. तो पी ऑफ एफ की वैल्यू ये tau by tau T S summation X F minus N F S sinc F tau multiply with H E Q, और एच ई क्यू को मैंने क्या लिया है ये, ठीक है, इसकी वैल्यू हो जाएगी one upon tau sinc F tau. So this will will cancel out, तो वाई ऑफ एफ क्या बचेगा, summation X F minus N F S, ठीक है। Then इस एक्स वाई ऑफ एफ को हम लोग किससे पास करेंगे, लो पास फिल्टर से, जिसका ट्रांसफर फंक्शन क्या है एच ऑफ एफ। तो मेरे को आउटपुट में क्या मिल रहा है, एक्स ऑफ एफ। तो X of F output of the low pass filter, output of the low pass filter will be input signal of low pass filter. तो लो पास फिल्टर का इनपुट क्या है, Y of F into transfer function of low pass filter H of F, ठीक है। सो वाई ऑफ एफ क्या है, वाई ऑफ एफ क्या चीज़ था, X F minus N F S. तो वाई ऑफ एफ को ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, यही था ना हमारा X F minus N F S, ठीक है, वन अपॉन टी एस, ये one by T S X F minus N F S था वाई एफ एफ। इसको मैं पास करूँगा लो पास फिल्टर से, मतलब इसको मल्टीप्लाई करूँगा लो पास फिल्टर के एच ऑफ एफ से, इम्पल्स रिस्पॉन्स से। तो ये क्या करेगा, low pass filter minus F M से प्लस एफ एम तक के सिग्नल को पास करेगा, बाकी को ब्लॉक करेगा। तो output of the low pass filter, ये दोनों सिग्नल को जब मल्टीप्लाई करेंगे, इसको और इसको, this is Y of F, this is H of F, तो रिजल्ट मिलेगा एक्स ऑफ एफ।
ठीक है? अब आप देखो इस, ये जो एक्स ऑफ़ एफ़ है और ये जो एक्स ऑफ़ एफ़ था ओरिजिनल सिग्नल का, वो सेम आया। इसका magnitude one by T S है, इसका वन है तो आप टी एस को वन ले सकते हो तो कोई सेम आ जाएगा वो। ठीक है? लेकिन इसका जो स्ट्रक्चर है, वो फ्लैट है। जबकि पहले वाले केस में, जब हम लोग इक्वलाइजर यूज़ नहीं कर रहे थे, उस वाले केस में लो पास फ़िल्टर का आउटपुट ही आ रहा था। ये लो पास फ़िल्टर का आउटपुट था, बिना इक्वलाइजर के। और इक्वलाइजर के साथ अगर हम लोग लो पास फ़िल्टर यूज़ कर रहे हैं तो आउटपुट ये आ रहा है। This will this is the same output of this is same with the original message signal input signal इसका मैं इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म लूँगा तो मेरे को एक्स ऑफ़ टी मिल जाएगा, जो मेरा मैसेज सिग्नल था। ठीक है? सो ये होता है हमारा Aperture Effect और उसको दूर करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं इक्वलाइज़र क्लियर है? अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे पल्स एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन। तो thank you very much.